तो देखते हैं पर question number 14 में हमसे क्या पूछा गया है An object 5 cm in length is placed at a distance of 20 cm in front of a convex mirror of radius of curvature हमें यहाँ पर कितना रख़े 30 cm हमें यहाँ पर position बताने हैं, image की nature बताना है और उसका size बताना है, मत्तब यहाँ पर height बताने है, image की कितनी height का बनेगा तो यहाँ पर करते है solve और देखते हैं हमें यहाँ पर क्या क्या given दे रख़ा है तो सबसे पहले हमें यहाँ पर object distance की बात कर लेते हैं, जिसको हम यहाँ पर u से denote करते हैं तो object distance हमें यहाँ पर कितना दे रख़ा है, इसको u से denote करते हैं वो हमारा यहाँ पर किता हूंगा, minus का 20 cm होगा, minus का 20 cm इसलिए होगा, क्योंकि यह हमारा किस साइड होगा, left side होगा, left side होने के वज़े से, हम यहाँ पर इसको क्या लेंगे, minus का 20 cm, क्योंकि यह हमारा convex mirror के front पर बन रहा है, तो front पर बनेगा, तो यहाँ पर left side बनेगा, इसलि वो हमें यहाँ पर नहीं पता, तो यहाँ पर question mark लगा देते हैं, और radius of curvature, तो यहाँ पर हमें radius of curvature भी गिवन था, वो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, तो radius of curvature यहाँ पर क्या होता है, twice the focal length होता है, जो कि यहाँ पर हमें कितना गिवान है, plus का 30 cm लेंगे से, कितना लेंगे हमें प्लस का 30 cm, क्योंकि यह हमारा यहाँ पर क्या होगा, right side होगा, और radius of curvature यहाँ पर क्या होता है, twice the focal length होता है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, 2F equal to 30 cm, यहाँ से हम focal length निकाल लेंगे, तो focal length यहाँ पर कितना निकलेगे हमारा, F is equal to 30 divided by 2, तो यहाँ पर हमारा 15 cm इसका focal length निकल गया, अब हम यहाँ पर use करेंगे mirror का formula, mirror के formula से हम यहाँ पर image की distance निकाल लेंगे, तो mirror formula हमें यहाँ पर पता होना चाहिए, जो कि यहाँ पर क्या होता है, 1 upon V plus का 1 upon U equal to 1 upon F, तो यहाँ पर जो हमारा image distance है, वो हमें नहीं पता, तो इसको as it is लिखते हैं, और यहाँ object distance negative में था, तो यहाँ पर negative sign लगाते हैं, तो 1 upon 20, और focal length 1 upon 15 हो जाएगा हमारा, अब यहाँ पर जो minus का 1 upon 20 है, वो right side transpose हो जाएगा, तो वो plus में हो जाएगा, तो 1 upon 20 plus का 1 upon 15, इसको यहाँ पर solve करते हैं, तो 1 upon V equal to इसका LCM, यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर हमारा 60, तो V की value देखी जाए, तो वहाँ पर कितनी हो जाएगे, 60 upon 7 आजाएगी, अब हमें यहाँ पर क्या करना है, इसको divide करना है, तो divide यहाँ पर कैसे करते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं, side में इसको, तो 60 को हमें 7 से divide करना है, तो यहाँ पर क्या होगा हमारा, 7 8 जा 56, और यहां पर कितना आ जाएगा 40 आ जाएगा point लगा देंगे और 77 जा यहां पर क्या होगा नहीं 7 नहीं आएगा 75 जाएगा 75 35 फिर दुबारें यहां पर कितना आगे 50 आ जाएगा और 77 जा 49 तो 8.57 हमारा क्या जाएगा सेंटीमेटर आ जाएगा जाएगा एसको डिवाइट करने के बाद 8.57 सेंटीमेटर तो जो हमारी image की distance है तो यहां पर कितनी आ चुकी है 8.57 सेंटीमेटर आ चुकी है अब हमें यहां around image की हाइट भी पता आ नहीं ठीए तो हमें image की हाइट के लिए हमें यहां पर magnification का formula पता होना चाहिए mirror के लिए, तो यहाँ पर पहले बात कर लेता हूँ, यहाँ पर h2 height होगी, वो यहाँ पर image की height होगी, किस की height होगी, यहाँ पर image की height होगी, और जो h1 height होगी, वो यहाँ पर object की height होगी, जो कि हमें यहाँ पर given थी, object की height हमें यहाँ पर कितनी given थी 5 cm given थी तो इसका जो magnification of mirror का formula होता है वो यहाँ पर दो formula होते हैं एक तो यहाँ पर होता है M यहाँ पर magnification of mirror है एक होता है यहाँ पर minus का V upon U और second होता है हमारा यहाँ पर M equal to H2 upon H1 तो हम यहाँ पर दोनों का compare कर देंगे तो यहाँ पर क्याएगा minus का V upon U equal to H2 upon H1 तो इस formula में हम value put करके हम यहाँ पर height निकाल सकते है image की तो minus का V, तो minus का V का मतलब minus का 8.57 हो जाएगा और minus का U जो हमारे यहाँ पर किता, minus का 20 था तो यहाँ पर minus का 20 कर देंगे और यह दोनों अपस में कटके positive हो जाएगे और जो हमाए H2 है वो हमें यहाँ पर given नहीं है तो इसको as it is लिखेंगे और H1 हमें यहाँ पर कितना given है? 5 given है तो यहाँ पर क्या होगा? 5 बन जा 5, 5, 4 जा 20 अब यहाँ पर simple इसको divide करना है, 4 को 8.57 से divide करना है तो ह2 equal to यहाँ पर क्या है हमारा? 8.57 divided by 4 तो देखते हैं इसको 4 से divide करके कितना आ रहा है? यहाँ पर हमारा आ जाएगा 4, 2 जा 8, 2, 4 बन जा 4 फर यहाँ पर आ जाएगा हमारा 4, 4 जा 16 तो यहाँ पर h2 कितना आगे हमारा 2.14 तो इसको एप्रोक्स में लिखना हो तो हम यहाँ पर क्या लिख लेंगे 2.2 cm क्या लिख सकते हैं इसको 2.2 cm लिख सकते हैं तो यहाँ पर जो हमारी हाइट है वो भी यहाँ पर निकल चुकी है तो हमने यहाँ पर image के distance निकाल ली, height निकाल ली हाँ यहाँ पर image की अब हमें यहाँ पर nature बताना है